Hello and welcome friends, थोड़ा सा VBA programming के ऊपर बात करेंगे। VBA programming यानी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के अंदर VBA programming की बात करेंगे थोड़ा सा। यहां पर देख सकते हैं ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस मैंने ओपन किया है, यहां पर एक बटन मैंने बनाया है। अब ये बटन VBA programming से बनाया है और छोटा सा कोड लिखा है। एक बेसिक इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की है कि ये VBA programming कैसे लिखेंगे और इसको लिखने से होगा क्या। ये बहुत ही छोटी सी प्रोग्रामिंग है, ये कोई बहुत बड़ी प्रोग्रामिंग नहीं है, बहुत आसान चीज है। तो अभी इसमें मैंने किया क्या है, देखिए यहां से अगर हम इस पे क्लिक करते हैं तो देखिए अभी यहां पे कीबोर्ड दिख रहा है। यहां से मैं दूसरा रिकॉर्ड लेके आता हूं, लेनोवो का लैपटॉप है, देख सकते हैं। अब फिर यहां से तीसरा रिकॉर्ड लेके आ सकते हैं, तो ये क्लिक किया हमने, तीसरा रिकॉर्ड आया। आप यहां से भी जा, अब देखिए यहां पर HP desktop लिखा हुआ है। अगर मैं इस बटन पे क्लिक करता हूं, जैसे ही क्लिक करता हूं तो क्या लिखा हुआ आ रहा है, HP desktop आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये बटन मैंने कैसे बनाया इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं, बताते हैं आपको कि ये बटन मैंने कैसे बनाया। पहले तो इसको डिलीट कर देता हूं, यहां से डिलीट कर दिया मैंने, ठीक है। ये बटन मैंने डिलीट कर दिया और ये जो विजुअल बेसिक की प्रोग्रामिंग लिखी थी उसे भी मैंने हटा दिया है। अब हम क्या करते हैं, यहां से क्लिक करते हैं बटन बनाने के लिए। हम अकॉर्डिंग टू अस बटन बनाएंगे, यानी कि वो हमारे अकॉर्डिंग काम करेगा बटन। तो यहां पर क्लिक किया हमने और फिर इसको कैंसिल कर दिया। अब यहां पर इसका नाम मैं लिख देता हूं, जैसे इसको लिख देता हूं माई बटन, BUTTON, ये लिख दिया मैंने माई बटन। ये हमारे अकॉर्डिंग काम करेगा। यहां पर देख सकते हैं ये कमांड 6 आ रहा है, यहां पर भी लिख देते हैं माई बटन, BUTTON, ठीक है। तो यहां पर भी लिख दिया माई बटन, ये बी कैपिटल कर लेते हैं यहां से, ये हो गया, एक मिनट, ये हो गया। तो ये माई बटन यहां पर भी कर लिया है हमने। अब हमें यहां पर राइट क्लिक करना है और सीधा कहां चले जाना है, बिल्ड इवेंट पे। ये बिल्ड इवेंट आपको दिखाई पड़ रहा होगा, इसी पे क्लिक कर दीजिए और यहां से आ जाना है कोड बिल्डर पे। तो ये कोड बिल्डर पे आ गए। अब यहां पर करना क्या है, यहां पर हमें एक प्रोग्रामिंग करनी है। अब जैसे मान लीजिए यहां पे मैं लिखता हूं MSG box. MSG box का मतलब होता है मैसेज बॉक्स, ठीक है। और मैसेज बॉक्स में हम देंगे क्या, यहां पर देंगे हम प्राइस, PRICE, price दे दिया। अब ये प्राइस लिख दिया। अब देखना होगा कि हमने जब एक्सेस का ये बनाया था तो इसमें प्राइस दिया है कि नहीं दिया। तो ये देखिए ये प्राइस दिख रहा है, प्राइस दिया है हमने, ध्यान दीजिएगा। और अगर इस पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है, ये तो क्लिक कर दिया हमने। क्लिक करने के बाद क्या करना है, क्लिक करने के बाद यहां पर माई बटन नाम से ये आ चुका है, ठीक है। और कोड हमने क्या लिखा है वो आपको दिख ही रहा है, ये हमारा कोड है, ठीक है। यहां पे क्लिक कर देते हैं सेव करने के लिए, फॉर्म 1 को सेव कर दिया हमने, ठीक है। और सेव करने के बाद अब इस पे क्लिक करते हैं। अभी यहां पे क्या दिख रहा है, कीबोर्ड दिख रहा है, क्लिक करते हैं इस पे। क्लिक किया, यहां पर क्या आ रहा है, 220 रुपए।
कीबोर्ड की प्राइस कितनी है, यहां पे देखिए प्राइस हमने लिखा था, कीबोर्ड की प्राइस कितनी है, 220 रुपए है, ठीक है। अभी हम क्या करते हैं, चेंज करते हैं, कीबोर्ड को हटाते हैं और यहां पे लेनोवो का लैपटॉप है, तो यहां पर अगर मैं क्लिक करता हूं तो अभी लेनोवो की प्राइस आएगी। तो ये देखिए 60,000 लेनोवो का जो डेस्कटॉप या लैपटॉप जो भी है उसकी प्राइस आ रही है। अगर मैं फिर चेंज करता हूं, यहां से गया और फिर इसको चेंज किया, अब देखिए ये HP का डेस्कटॉप है, 45,000 इसकी कीमत है। तो यहां पर जाता हूं तो यहां पे 45,000 आता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये बटन मैंने क्रिएट किया। इसमें कुछ इंप्लीमेंटेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। कैसे करेंगे, क्या वे होगा, चलिए एक और बटन बना के दिखाता हूं इसमें, ठीक है। तो यहां से आएंगे और इसको पहले ले लेंगे डिजाइन व्यू पर, ये ले लिया डिजाइन व्यू पर। इसी तरह का एक और बटन हम बनाते हैं, ठीक है। इसको डिलीट कर देता हूं, इसका कोई काम नहीं है। तो एक और बटन बना देते हैं, ये क्लिक किया इस पे। अब यहां पर एक खुद से फिर एक बटन डिजाइन करेंगे हम, ठीक है। तो ये क्लिक किया, अब यहां पर ये विंडो आएगी, इसको आपको सिंपली क्लोज कर देना है और यहां से इसको चेंज कर देना है, ठीक है। यहां पे लिख देता हूं नेम ऑफ प्रोडक्ट। तो ध्यान रखिएगा जब भी लिखिएगा तो अंडरस्कोर लगा के लिखिएगा, नेम ऑफ प्रोडक्ट, ये कुछ इस तरीके से आपको दे देना है, ओके। तो ये नेम ऑफ प्रोडक्ट लिख दिया हमने, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि पूरा व्यू क्लियर रहे। तो ये देखिए ये नेम ऑफ प्रोडक्ट आ गया। इसमें कलर वगैरह अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो यहां पर कलर लगा देते हैं, ये यहां से जाकर के, और जो भी कलर आप चाहते हैं रिलेटेड कलर आप लगा दीजिए। ये लगा दिया, इस बटन पे भी लगा सकते हैं, तो जो आपका मन करे वो कलर इस पे अप्लाई कर दीजिए यहां से जाकर के, ठीक है। तो इस पे ये वाला कलर अप्लाई कर देते हैं, तो इस पे कलर भी हमने अप्लाई कर दिया। अब ये नेम ऑफ प्रोडक्ट लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, यहां पर भी हमें चेंज करना होगा। यहां पे क्लिक किया, यहां पे देखिए नेम ऑफ प्रोडक्ट है, तो यहां पर भी हम लिख देते हैं नेम ऑफ प्रोडक्ट। क्या लिख देंगे, name underscore of underscore product, ये लिख दिया नेम ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है। अब ये नेम ऑफ प्रोडक्ट का बटन बन रहा है, यहां पर क्लिक करेंगे तो प्रोडक्ट का नाम आएगा, ठीक है। ये कैसे होगा, यहां पर रखिए, राइट क्लिक कीजिए, बिल्ड इवेंट पे चले जाइए और यहां से कोड बिल्डर पे आ जाइए। अब ये आ चुके हैं हम यहां पर, यहां पर हमें वो कोड लिखना है, तो यहां पे सिंपली टाइप कर दीजिए, ऑलरेडी मैंने लिख भी रखा है। तो यहां पे MSG box type कीजिए, जैसे ही टाइप करेंगे तो फिर यहां पर एक और बटन बनाना है हमें नेम ऑफ प्रोडक्ट का। तो जैसे आपने दिया है title name underscore of underscore product, बिल्कुल वैसे ही आपको लिख देना है और कुछ कहीं कुछ करना नहीं है, ठीक है। तो ये नेम ऑफ प्रोडक्ट हो गया, बस हो गया। यहां से सेव पे क्लिक कर देता हूं और यहां से अब आता हूं और फिर इसे ले लेता हूं फॉर्म व्यू पर। अब ये आ गए, अब ये नेम ऑफ प्रोडक्ट का बटन है। अभी यहाँ पे कीबोर्ड लिखा हुआ है, क्लिक करते हैं, क्या आ रहा है, कीबोर्ड आ रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें इस बटन की, तो ये बटन कीबोर्ड की प्राइस के बारे में बताएगा। तो कीबोर्ड की प्राइस कितनी है, 220 रुपए। तो देखिए 220 आ रहा है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम चेंज करते हैं तो ये हमारा प्रोडक्ट का नाम भी चेंज होना चाहिए, तो नेम ऑफ प्रोडक्ट, अब देखिए लेनोवो लैपटॉप आ रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप शुरुआत कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आए तो शेयर करें। Thank you for watching this video.